Hi everyone, अब बात करने वाले हैं कि P H P के अंदर session को इनपुट फील्ड्स के साथ में कैसे यूज कर सकते हैं। और देखो session क्या होता है, कैसे इसको यूज करते हैं, क्यों यूज करते हैं, ये सब कुछ मैं आपको लास्ट वाले पार्ट के अंदर बता चुका हूं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और प्लेलिस्ट के अंदर दोनों जगह दे दिया है, आप वहां से वाली वीडियो देख सकते हो। यहाँ पे हम लोग इस पार्ट के अंदर थ्योरेटिकल चीजें कवर नहीं करने वाले। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक एच टी एम एल form बनाएंगे और एक बटन के क्लिक के ऊपर session को सेट करेंगे। सेकंड वाले बटन के क्लिक के ऊपर session में से डाटा को गेट करेंगे और एक थर्ड वाला बटन और बनाएंगे जिसके ऊपर हम लोग session को डिलीट करके देखने वाले हैं और कुछ Interview Question भी डिस्कस करेंगे। ये हमारी P H P की प्लेलिस्ट है, बासठ पार्ट्स आ चुके हैं और भी बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं, उनके बाद प्रोजेक्ट आएगा। हर एक टॉपिक के अंदर हम लोग Interview Question भी कवर करते हैं जो आपकी जॉब में और इंटरव्यूज में काफी हेल्प करते हैं। ओवरऑल काफी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, पूरी देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। अब चलते हैं कोड के ऊपर और यहाँ पे सबसे पहले मैं एक एच टी एम एल का फॉर्म बना लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे H T M L five का एक हेड और बॉडी बनाऊंगा और यहाँ पे लिख देता हूँ सेशंस। Then हम लोग बॉडी के अंदर एक फॉर्म बनाएंगे पोस्ट टाइप का, आप गेट टाइप भी बना सकते हो। एक्शन में कुछ देंगे नहीं because P H P का काम और एच टी एम एल का काम सेम फाइल के अंदर करने वाले हैं। सो एक्शन आप ब्लैंक छोड़ोगे तो रिक्वेस्ट आपकी यहीं पे आने वाली है। Then हम लोग यहाँ पे एक इनपुट फील्ड लेंगे और इनपुट फील्ड के अंदर मैं यहाँ पे टाइप लिखता हूँ let's say text. Then इसका हम लोग नेम दे सकते हैं, not name, name space name मैं दे दूंगा मैं यूजर, और यहाँ पे हम लोग एक प्लेस होल्डर ऐड करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे एंटर यूजर नेम, राइट। इसको हमने क्लोज करा। आफ्टर that आप चाहो तो दो बी are tag भी यूज कर सकते हो ताकि थोड़ा सा स्पेस मेंटेन रहे। एंड then हम लोग यहाँ पे कुछ बटन लेंगे, यहाँ पे एक बटन लिया जिसके ऊपर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, बटन की स्पेलिंग ठीक करता हूँ और सेट session, इस इस तरीके से मैंने एक बटन बनाया। बटन को क्लोज करेंगे एंड सेम इसी तरीके से हम लोग दो बटन और बना लेते हैं, इनको थोड़ा सा फॉर्मेट भी कर देते हैं और यहाँ पे लिख देंगे गेट session एंड then हम लोग लास्ट में कर देंगे डिलीट session, राइट। एंड यहाँ पे हम लोगों को बटन के कुछ नाम वगैरह भी देने पड़ेंगे। सो मैं यहाँ पे नेम दे देता हूँ, जैसे कि मैं इसका नेम देता हूँ यहाँ पे बटन, एंड वैल्यू भी दे देते हैं हम लोग इसकी चाहें तो, इसकी वैल्यू मैं दे देता हूँ यहाँ पे सेट, राइट। सेम इसी तरीके से हम लोगों को लास्ट वाले जो दोनों बटन है इनके अंदर भी वैल्यू भी देनी पड़ेगी। वैल्यू यहाँ पे कर देता हूँ गेट और लास्ट में वैल्यू कर देता हूँ डिलीट। अब देखते हैं हमें यू आई के ऊपर क्या दिख रहा है। यहाँ पे यू आई के ऊपर आएंगे तो आप देख सकते हो हमें यहाँ पे तीन इनपुट फील्ड्स, तीन बटन और एक इनपुट फील्ड दिख रही है। इसके अंदर जो चीज़ हम लोग एंटर करेंगे वो हमारे session के अंदर सेट होगी, बाद में उसको देख सकते हैं। सेट वाले बटन पे वो वैल्यू सेट हो जाएगी, गेट के ऊपर उसको गेट करके देखेंगे, डिलीट पे वो session डिलीट हो जाएगा। ऑलराइट, सो then अब हम लोग क्या करते हैं, एक P H P का टैग बनाते हैं हम लोग यहाँ पे, राइट। सो P H P के टैग बनाने के अंदर सबसे पहले हमें जो करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा session स्टार्ट। तो मैं यहाँ पे करता हूँ session अंडरस्कोर स्टार्ट, एक फंक्शन होता है वो हम लोग लगाएंगे, इससे session हमारा स्टार्ट हो जाएगा। Then हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे इफ, और इसमें is set check करेंगे कि अगर डॉलर रिक्वेस्ट के अंदर let's say button dollar post request आई है हमारी, इसके अंदर हम लोग चेक करेंगे कि अगर बटन हमारा सेट है तो हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे बटन के अंदर वैल्यू सेट है कौन सी। अगेन इसके अंदर एक और if condition लगाएंगे, if dollar post dollar post के अंदर जो बटन है उसकी वैल्यू है हमारे पास let's say set, right. तो हम लोग session को सेट करवाएंगे, बट उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो इसको प्रॉपरली यूज करते हैं, लास्ट वाली ब्रैकेट को हटा देते हैं, राइट। एंड then हम लोग यहाँ पे करेंगे डॉलर वेल ले लेते हैं, इसके अंदर session की वैल्यू को निकालने वाले हैं, सॉरी रिक्वेस्ट की वैल्यू को निकालने वाले हैं। सो, मैं यहाँ पे करूँगा डॉलर पोस्ट और इसके अंदर से जो हमारी इनपुट फील्ड की वैल्यू रहेगी, यूजर की वैल्यू, उसको हम लोग निकाल लेंगे। और यहाँ पे क्या करेंगे, डॉलर अंडरस्कोर session, राइट। और then हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर यूजर में इसकी वैल्यू को सेट कर देंगे, session की वैल्यू कौन सी को, डॉलर वैल्यू को। सो जो भी हमारे इस इनपुट फील्ड के अंदर जो वैल्यू आएगी वो हमने यहाँ पे निकाली इस तरीके से, वेल के अंदर में मिल गई, और बाद में उसको हमने क्या करा, डॉलर अंडरस्कोर session के अंदर उसको सेट करवा दिया। परफेक्ट। सो इसके बाद में एक हम लोग और if condition लगाएंगे, इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हो आप। सो, इसके अंदर मैं यहाँ पे करने वाला हूँ कि अगर बटन की वैल्यू है यहाँ पे गेट, राइट, जो हम लोगों ने यहाँ पे गेट लगाई है, अगर ये वैल्यू है तो सिंपली आपको क्या करना है, इसको डिस्प्ले करवाना है, राइट। Then हम लोग क्या कर सकते हैं, इसकी वैल्यू को डायरेक्टली एको करवा सकते हैं। यहाँ पे कर देता हूँ एको और इसकी वैल्यू हमें यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। सो, अब हम लोग यहाँ पे आते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं, गेट session करता हूँ। गेट session पे कुछ भी नहीं हो रहा because अभी कुछ वैल्यू है ही नहीं। और मैं यहाँ पे करता हूँ ब्रूस, ब्रूस की वैल्यू को सेट करता हूँ और अब आप देख सकते हो जो हमारे पास जो वैल्यू है यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है, राइट। और अगर मैं इसको एक बार के लिए रिफ्रेश कर दूंगा, तो कुछ गड़बड़ है एक्चुअली, ये वाली वैल्यू यहाँ पे आनी तो नहीं चाहिए थी। मैं फिर से ट्राई करता हूँ, सेट सेट कर रहा है, यहाँ पे वैल्यू आ रही है। ओके, एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि हमें यहाँ पे डबल इक्वल टू चेक करना था, सिंगल इक्वल टू मैंने चेक कर लिया, that's why, right. तो मैं फिर से एक बार ट्राई करता हूँ यहाँ पे। अब मैं सबसे पहले नाम सेट करता हूँ अनिल session के अंदर, तो ये नाम सेट हो गया यहाँ पे। Then अगर मुझे चेक करना है क्या session के अंदर सेट है, तो मैं यहाँ पे करूँगा गेट session, तो यहाँ पे अनिल नाम आ गया, राइट। अब मैं इसको डिलीट भी करना चाहता हूँ, सो डिलीट हम लोग क्या करेंगे, एक और इसी तरीके से रिक्वेस्ट बनाएंगे यहाँ पे और उसके अंदर चेक करेंगे डिलीट। अगर डिलीट है बटन की वैल्यू तो क्या करना है हमें, सिंपली session अंडरस्कोर डिस्ट्रॉय ये कर देंगे और उसके बाद में हमें कोई भी वैल्यू नहीं दिखने वाली, राइट। तो अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, डायरेक्टली इसको हटा देता हूँ। अब मैं session गेट करूंगा because refresh करने के बाद भी session रहता है, तो गेट पे क्लिक करा तो session अभी भी है। अब मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ तो सब कुछ session डिलीट हो गया। अब मैं इसको गेट करने की कोशिश करूंगा रिफ्रेश के बाद या फिर जैसे भी, तो session मुझे नहीं मिलेगा। इसने बोला यूजर की नहीं मिली। रीजन क्या था इसका, because session हमारा डिलीट हो चुका है। अब मैं अनिल फिर से सेट करता हूँ एंड फिर से गेट करूंगा तो मुझे अनिल मिल गया। और इवन इस पेज पे नहीं, अगर मैं दोबारा से इसको दूसरे टैब पे भी ओपन करूंगा और गेट session करूंगा मुझे तो भी मिलेगा। ऑलराइट, सो इस तरीके से हम लोग session को सेट कर सकते हैं, एच टी एम एल form के साथ में गेट कर सकते हैं और डिलीट करेंगे तो ये मैंने डिलीट कर दिया। अब अगर मैं यहाँ पे गेट करने की कोशिश करूंगा तो नहीं मिलेगा, राइट। सो I hope आपको आइडिया लग गया किस तरीके से हम लोग session को सेट, गेट और डिलीट कर सकते हैं। कुछ इसमें डाउट है, कुछ क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन पे अपना फीडबैक दो। एंड इसमें अगर आप लोग के पास कुछ फीडबैक है, रिव्यू, तो प्लीज़ वो डेफिनेटली शेयर करना, इससे मैं वीडियोस को और इंप्रूव कर पाऊंगा। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys.